हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel KEYOF SUCCESS में। दोस्तों आज हम आप लोगों को प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जो है वो हम लेकर आ गए हैं, ठीक है ना। टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन रहेगा प्रीवियस ईयर में, जो कि 2021 में ये सब का क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है और एक एक करके हम जो है वो सॉल्व करेंगे, सब का सब जो है वो ट्रिकी मेथड से सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो बिल्कुल आप लोग जो है वो अपना कॉपी कलम बैठ निकाल कर बैठ बैठ जाइए, ठीक है, क्योंकि आप लोग भी जो है जब भी क्वेश्चन स्क्रीन पे आ जाए तो हमसे पहले जो है आपको सॉल्व करना होगा, ठीक है। आप आपका प्रैक्टिस भी यहाँ से हो जाएगा और आपका एक लेवल भी पता चल जाएगा कि ssc gd का जो लेवल होगा वो क्वेश्चन math का किस प्रकार से आएगा दोस्तों, ठीक है। तो चलो क्वेश्चन को अब स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर होगा, देखना कि एक वस्तु के जो है वो बीस प्रतिशत की छूट देने के पश्चात पाँच हज़ार तीन सौ साठ में बेचा गया, वस्तु का जो अंकित मूल्य होगा वो क्या होगा, ठीक है ना। वस्तु का आपसे अंकित मूल्य पूछा है, तो देखो मान लो कि कोई भी वस्तु का जो है वो पहले कितना होगा, बीस परसेंट को छूट देने पर, अगर मानते हैं कि पहले उसका मूल्य कितना था सौ, अगर वो बीस परसेंट का छूट देता छूट देता है तो इसका मतलब वो कितना में दे रहा है उस वस्तु को, उस वस्तु को जो है वो अस्सी परसेंट में दे रहा है, ठीक है ना। और वही अस्सी परसेंट का मान यहाँ पे दिया गया है, समझ सकते हैं आप लोग कि जो बीस परसेंट छूट देने के बाद जो है वो कितना में ये वस्तु को दे रहा है, पाँच हज़ार पाँच हज़ार तीन सौ साठ रुपया में जो है वस्तु को दे रहा है। और ये परसेंट जो था वो अस्सी परसेंट का मान था पाँच हज़ार तीन सौ साठ, ठीक है ना। अब हमको ये बताना कि अस्सी परसेंट का मान है पाँच हज़ार तीन सौ साठ और हमसे पूछा है अंकित मूल्य, तो अंकित मूल्य इसका कितना था सौ, तो अस्सी परसेंट का मान हमको पता चल गया कि पाँच हज़ार तीन सौ साठ है, तो हमको सौ परसेंट का मान पता करना है, ठीक है ना। सौ परसेंट का मान पता करना है तो इसको सबसे पहले क्या करेंगे, अस्सी को जो है यहाँ पे हम बीस से अगर हम अस्सी में डिवाइड करेंगे, ठीक है ना, बीस को हम अस्सी को डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा चार, ठीक है ना, बीस चौके अस्सी होता है, तो चार परसेंट का मान कितना, अगर बीस बीस से डिवाइड किए तो इधर भी कितना से डिवाइड करना पड़ेगा आपको, इधर वो जो है बीस से आपको डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो बीस में इतना से डिवाइड कर दो, कितना आ जाएगा, बीस दूनी चालीस और तेरह बचेगा, तो बीस छक्का एक सौ बीस और बीस अठे एक सौ साठ, यानी कि दो सौ अड़सठ जो होगा आपका चार परसेंट का मान कितना आ गया, चार परसेंट का मान दो सौ अड़सठ आ गया। आपको कितना का मान निकालना है, सौ परसेंट का आपको मान निकालना है, तो क्या करेंगे, यहाँ पे चार परसेंट है ना, तो अगर हम सौ परसेंट का मान निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे हम पच्चीस सौ गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा ये पच्चीस चौके एक सौ, सौ परसेंट का मान, ठीक है। जब उधर हम पच्चीस से गुना किए हैं तो इधर भी हमको कितना से गुना करना पड़ेगा, दो सौ अड़सठ में पच्चीस से गुना करना पड़ेगा। तो जब दो सौ अड़सठ को जब पच्चीस से गुना कीजिएगा तो कितना आएगा आपका, छः हज़ार सात सौ जो है वो आपका आ जाएगा। यानी कि अंकित मूल्य कितना था हमारा, अंकित मूल्य सौ था, ठीक है ना, अंकित मूल्य सौ था, यहाँ पे सौ परसेंट का मान हम निकाल दिए हैं, कितना आया हमारा छः हज़ार सात सौ। तो बिल्कुल आपका जिनका भी ऑप्शन नंबर पहला आ रहा था छः हज़ार सात सौ, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर था, ठीक है ना। I hope कि ये वाला क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा, समझ में भी आ गया होगा, ठीक है। इस प्रकार का क्वेश्चन को कैसे बनाना है आपको जो है वो पूरी तरह से आपको पता चलेगा। देखो previous year question जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको practice set लगाना है डेली प्रीवियस ईयर का। अगर ना समझ में आए तो डेली ये वाला क्लास करो, प्रैक्टिस प्रैक्टिस भी हो जाएगा। डेली हम बीस क्वेश्चन आपको math का लेकर आते हैं, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अगला क्वेश्चन है, देखना बी जो है वो ए से बीस प्रतिशत अधिक है, ठीक है ना। क्वेश्चन को पहले बढ़िया से समझना, बी कितना है, ए से बीस प्रतिशत अधिक है तथा सी जो है वो बी से पच्चीस प्रतिशत अधिक है। तो ए बी सी वाला इसमें फंडा है, तो सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखेंगे, सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे ए, यहाँ पे लिखेंगे बी और यहाँ पे कितना लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे सी, ठीक है ना। बी जो ए से बीस प्रतिशत अधिक है, ठीक है ना, ए से कितना है, ए से ए से ना अधिक है, देखो बी जो है बी अधिक है कितना, ए से अधिक है, ठीक है ना, ए से अधिक है कितना प्रतिशत अधिक है बी, तो बीस प्रतिशत, बीस परसेंट जो है वो अधिक है बी। यानी कि अगर हम ए को सौ मानते हैं तो बी बीस परसेंट अधिक है, तो इसका मतलब कितना हो जाएगा, बी का मान एक सौ बीस होगा। इसके बाद देखना आगे क्या बोला जा रहा है कि सी जो है वो बी से पच्चीस प्रतिशत अधिक है, सी जो है वो बी से अब कितना अधिक है, बी से भी अधिक है, कितना परसेंट ये है, पच्चीस परसेंट जो है वो अधिक है, ठीक है ना, पच्चीस परसेंट। तो हमको एक सौ बीस का पच्चीस परसेंट निकालना पड़ेगा, तो एक सौ बीस का हम पच्चीस परसेंट निकालेंगे। देखो यहाँ पे निकालते हैं एक सौ बीस का पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो कितना होगा, पच्चीस ये वाला चार बार में कटेगा और ये चार से कट जाएगा तीस बार में, ठीक है ना, चार ये बारह होता है तैंतीस बार में, यानी कि एक सौ बीस का तीस परसेंट, पच्चीस परसेंट कितना होगा, तीस। इसका मतलब कि ये एक सौ बीस से ये तीस ज़्यादा है, यानी कि एक सौ बीस और प्लस में कितना होगा, प्लस में तीस, ठीक है ना। ये कौन हो गया, ये सी का मान हो गया, ठीक है। और इसको ऐड करेंगे तो इसका मान कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन में, यदि सी बराबर एक सौ तीस है, ठीक है ना, यदि सी बराबर कितना दिया गया है क्वेश्चन में, सी बराबर जो है वो तीन सौ तीस है। यहाँ पे हमको सी बराबर कितना वैल्यू आया है, जब हम सौ मान के बना रहे थे तो, तो सी का वैल्यू हमारा आया है एक सौ पचास और यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया है तीन सौ तीस। तो देखो इसको काट दो, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा ना, ये तीन से कटो, तीन से पाँच बार में, और इसको भी तीन से काटो तो तीन से ये ग्यारह बार में, यानी कि पाँच का मान ग्यारह आ रहा है। आपसे किसका मान पूछा गया, ए का मान, तो ये हमारा यहाँ पे कितना माने थे हम, ए को माने थे सौ, तो पाँच का मान ग्यारह है तो सौ का मान हमको निकालना है, यानी कि बीस में हम यहाँ पे गुना करेंगे तो हमारा इधर सौ आ जाएगा, और इधर बीस से गुना किए हैं तो इधर भी हमको बीस से गुना करना पड़ेगा, ग्यारह दूनी बाईस यानी कि दो सौ बीस, यानी सौ का मान कितना आ गया हमारा, सौ का जो मान है वो दो सौ बीस आ गया। देखो ऑप्शन नंबर दो जो होगा वो आपका बिल्कुल भी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। किसका किसका आया था ऑप्शन नंबर बी, जल्दी जल्दी हमको कमेंट में सब लोग बता देना, ठीक है। देखो हमको बनाने से पहले आप सभी लोग क्या करो कि क्वेश्चन को, वीडियो को पॉज कर दो, पॉज करने के बाद आप लोग क्या करो कि उसको सॉल्व करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। I hope कि ये वाला क्वेश्चन भी आपको समझ में आया होगा। देखो इस टाइप का क्वेश्चन जो है वो इसी टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। अगर डेली प्रीवियस ईयर का बीस बीस क्वेश्चन बनाओगे ना तो आपको क्या होगा कि प्रैक्टिस हो जाएगा। देखो इस टाइप का क्वेश्चन हम कल भी बताए थे और आज भी आ गया है इस टाइप का क्वेश्चन, तो इसको बनाते बनाते जो है वो क्या हो जाएगा आपका जो है आदत हो जाएगा, ठीक है ना, और कैलकुलेशन भी थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड में देखना, क्वेश्चन थोड़ा सा देखने में बड़ा है लेकिन बहुत ही ईजी है। देखो क्या बोला जा रहा है कि एक विद्यालय के पचास शिक्षकों का जो औसत आयु है कितना वर्ष है, छियासठ वर्ष है, तथा दूसरे विद्यालय के साठ शिक्षकों का औसत आयु पचपन वर्ष है। दोनों विद्यालय के शिक्षकों को मिलाकर औसत आयु, दोनों विद्यालय को मिलाकर के औसत आयु निकालना है। तो चलो पचास शिक्षकों का औसत आयु कितना है, पचास गो शिक्षक के औसत आयु कितना है, छियासठ वर्ष है ना। तो इसको हमको क्या निकालना पड़ेगा, इसका योग निकालना पड़ेगा। तो ये पहले इसका कुल योग निकाल दो। तो कुल योग निकालने के लिए क्या बोले थे, औसत में हम टोटल वाला नंबर से गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, इसका कुल योग निकल जाएगा छः पच्चीस तीस और छः पच्चीस तीस और तीन तैंतीस, यानी कि इसका कितना आ जाएगा ये टोटल तैंतीस सौ, ठीक है ना, तैंतीस सौ आ गया। फिर दूसरे विद्यालय में साठ, साठ गो शिक्षक का औसत कितना है, पचपन वर्ष, दूसरे विद्यालय में साठ गो शिक्षक का औसत कितना है, पचपन वर्ष, तो इसका हम निकालेंगे कुल योग, तो साठ गुना में कितना होगा, साठ गुना में पचपन करेंगे तो इसका भी कितना आ जाएगा, छः पच्चीस तीस और तैंतीस, यानी कि तैंतीस सौ आपका इसका भी आएगा, ठीक है ना। तो हमको कुल योग पता चल गया, कुल योग कितना हो जाएगा, कुल योग जो होगा वो छियासठ सौ होगा कुल योग, ठीक है ना, कुल योग छियासठ सौ। और कुल टीचर कितना हो जाएंगे, दोनों स्कूल को मिलाएंगे तो, तो पचास गो साठ गो कितना हो जाएगा, एक सौ दस गो, ठीक है ना। अब हमको दोनों स्कूल का एवरेज निकालना है, तो एवरेज बराबर हमको क्या पता था, कुल योग छियासठ सौ और बटा में कितना संख्या है यहाँ पे, टीचरों की संख्या एक सौ दस है, तो एक सौ दस में हम डिवाइड कर देंगे, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, ठीक है, और ग्यारह छक्का छियासठ, यहाँ पे एक जीरो, यानी कि साठ जो होगा आपका बिल्कुल आंसर हो जाएगा, साठ ईयर्स, यानी कि साठ वर्ष जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। देखो ऑप्शन नंबर चार जो बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर चार जिनका आ रहा है बहुत ही लाजवाब, ठीक है ना। ऐसे ही आप लोग जो है वो सोल्व करते रहो, इसका एवरेज निकल कर आ गया, ठीक है। चलो देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार में देखना, क्वेश्चन नंबर चार में क्या है, क्वेश्चन नंबर चार में दिया गया है कि रुपया बत्तीस सौ की एक राशि है, बीस प्रतिशत की वार्षिक दर से दो वर्षों की चक्रवृद्धि ब्याज, तो ब्याज का जो संयोजन है वो कैसा वार्षिक दिया गया है तथा साधारण ब्याज के मध्य का अंतर ज्ञात करो, ठीक है ना। साधारण ब्याज के मध्य का अंतर ज्ञात करना है, बहुत ही ऐसा ऐसा क्वेश्चन हम बहुत बार बता चुके थे, ठीक है ना। जब हम सी आई और ऐसे बता रहे थे तो वो आपको हम पढ़ाया था। देखो सबसे पहले यहाँ पे डाटा लिखते हैं, पी कितना है, पी का मान जो है वो बत्तीस सौ है, पी का मान कितना है बत्तीस सौ है, और रेट है ना, रेट का मान कितना है, रेट का मान जो है वो बीस परसेंट है, और टाइम आपका दिया गया है दो साल, ठीक है। और ये क्या बोल रहा है कि साधारण ब्याज के मध्य का अंतर, यानी कि साधारण ब्याज का जो अंतर होगा वो बीच का अंतर जो आपको निकालना है, ठीक है। तो देखो बीच का अंतर के लिए हम क्या बताए थे, जब ये टाइम दो साल के लिए रहे तो आपको हम इस प्रकार से ये गोला हम आपको बनाने के लिए सिखाए थे, ठीक है ना। ये वाला गोला आपको शायद याद होगा, ठीक है ना। इस प्रकार से हम चार गोला आपको बनाने के लिए सिखाए थे, ठीक है ना। यहाँ पे किसका मान होगा, यहाँ पे पी का मान होगा, और यहाँ पे हम किसका मान लिखते थे, ए का, और यहाँ पे ए का, और यहाँ पे किसका मान लिखते थे, यहाँ पे सी का। सी मतलब हो जाएगा कि आपका डिफरेंस, ठीक है। तो यहाँ पे पी का मान लिख दो, पी का मान कितना है, पी का मान है आपका बत्तीस सौ, तो चलो यहाँ पे बत्तीस सौ लिख दिए। और इसके पहले हम एक चीज़ बताया था कि रेट जितना भी रहा है परसेंट में, इसको सबसे पहले आपको फ्रैक्शन में चेंज करना है, तो फ्रैक्शन में चेंज कर दो तो कितना हो जाएगा इसका बीस बटा में सौ, इसको काटेंगे तो कितना बार में कटेगा, पाँच बार में, यानी कि इसका फ्रैक्शन वैल्यू कितना आ गया, रेट का फ्रैक्शन वैल्यू इसका आ गया एक बटे पाँच, ठीक है ना। तो बत्तीस सौ का आपको क्या करना है, बत्तीस सौ का आपको एक बटे पाँच करना है। बत्तीस सौ का एक बटे पाँच कितना होगा, देख लो यहाँ पे बत्तीस सौ का एक बटे पाँच करो तो काटो इसको, पाँच छः के तीस, ठीक है, पाँच छः के तीस और पाँच चौके बत्तीस और एक जीरो यहाँ पे, ठीक है ना। तो यहाँ पे भी वही होगा 640, क्योंकि दोनों पर क्या है ए ए का मान है। और फिर 640 का आपको क्या करना है, 640 का आपको एक बटे पाँच करना है, ठीक है। 640 का एक बटे पाँच करो तो कितना हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका एक सौ अट्ठाईस, ठीक है। 640 का एक बटे पाँच कितना होगा, एक सौ अट्ठाईस। और आपसे साधारण ब्याज के मध्य का अंतर पूछ रहा है, तो यही तो हमारा अंतर होता है, ये जो सी का वैल्यू जो आया ना एक सौ अट्ठाईस, यही हमारा अंतर होता है, यही आपका जो होगा वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। रुपया एक सौ अट्ठाईस जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। अगर आपसे पूछता है कि इसका ब्याज कितना होता था, छः सौ चालीस और छः सौ चालीस को जोड़ देते तो कितना हो जाता है ये बारह सौ अस्सी, ठीक है। अगर आपसे पूछता मिश्रधन कितना होगा तो ये टोटल को हम ऐड करते हैं, ठीक है ना, बत्तीस सौ, छः सौ चालीस, 640 और 128 को ऐड कर देते तो हमारा क्या निकलता, अमाउंट निकल कर आ जाता, ठीक है। तो इस प्रकार का क्वेश्चन हम एस आई और सी ए में करवाए थे, ठीक है। तो जो भी पढ़े होंगे, क्लास लिए होंगे एस आई सी ए का, तो ये वाला क्वेश्चन तो आपसे बन गया होगा। क्या आएगा इसका आंसर, ऑप्शन नंबर एक यानी 128। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन देखना। फाइव नंबर क्वेश्चन में बहुत ही इजी क्वेश्चन है। देखो इसका महत्तम समापवर्तक निकालना है। सबसे पहले लिखते हैं यहाँ पे दो का पावर कितना है, तीन है, गुना में तीन का पावर कितना है, तीन के पावर पाँच है, और पाँच के पावर कितना है, पाँच के पावर में पाँच है, ठीक है। यहाँ पे देखना तीन के पावर एक और कितना है, पाँच के पावर दो और सात के पावर जो है वो एक है, ठीक है। इस प्रकार से आपका क्वेश्चन दिया गया है। तो देखो इसको कैसे सोल्व करना है, मैंने इसका भी बताया था कि बहुत ही ईजी वे में कैसे इसको सोल्व करेंगे, ठीक है। देखो ये दो के पावर तीन है ना, तो सबसे पहले इसमें हम महत्तम यानी कि एच सी एफ आपको निकालना है, ठीक है ना। क्या निकालना है आपको, एच सी एफ आपसे पूछा गया है। तो एच सी एफ के लिए हम क्या बताए थे, एच सी एफ के लिए हम एक चीज़ बताए थे आपको कि आपका जो मिनिमम पावर वाला होगा ना, दोनों में मिलना चाहिए। जो मिनिमम पावर यानी कि सबसे कम पावर वाला होगा वही आपका आंसर होगा। तो देखना यहाँ पे ए, तीन और तीन मिल रहा है ना, यहाँ पे तीन और तीन मिल रहा है, तो इसको चलो इसको इस प्रकार से ऐसे घेर देते हैं। फिर आपका मिल रहा है पाँच के पावर पाँच और पाँच के पावर दो, ये दोनों में मिल रहा है। तो ये दोनों में देखेंगे सबसे पा-, कम पावर जो है वो किसका है, तो सबसे कम पावर किसका है, पहले तीन वाला में, तो सबसे कम पावर तीन वाला में किसका है, तीन के पावर एक और गुना में फिर पाँच के पावर दो, पाँच के पावर दो में सबसे कम पावर किसका है, तो इसका है सबसे कम पावर पाँच के पावर दो, तो यहाँ पे पाँच के पावर दो लिखेंगे। यही आपका जो होगा वो महत्तम समापवर्तक हो गया, यही आपका एच सी एफ होगा। तो देख लो ऑप्शन नंबर कितना होगा, ऑप्शन नंबर चार जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, तीन के पावर एक और पाँच के पावर में दो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर चार जिनका आ रहा था बिल्कुल करेक्ट आंसर था, ठीक है। ये भी हम क्लास करवाए थे H C F and L C M के जब क्लास करवा रहे थे तो ये भी हम आपको बताए थे, ठीक है ना। चलो चलते हैं next question, question number six पे देखना। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है कि राहुल ने बाजार से अस्सी वस्तुएं खरीदा, ठीक है ना। राहुल ने बाजार से कितना वस्तु खरीदा, अस्सी वस्तु खरीदा, और कुल वस्तु को पच्चीस प्रतिशत वस्तुएं जो थी वो खराब थी, ठीक है ना। अस्सी को वस्तु खरीदा जिसमें से पचास प्रतिशत जो वस्तु है वो उसका खराब निकल गया, शेष वस्तुओं को जो है पचास प्रतिशत लाभ पर बेचा गया, तो कुल लाभ प्रतिशत क्या होगा, ठीक है। देखो कुल वस्तु उसके पास में कितना था, कुल वस्तु जो था वो अस्सी था, ठीक है। कुल वस्तु कितना था, अस्सी था, जिसमें से पच्चीस प्रतिशत वस्तु खराब हो गया, तो अस्सी का पच्चीस परसेंट निकालेंगे ना तो पता चल जाएगा हमको। तो पच्चीस चौके सौ, और इसको काटेंगे तो ये बीस बार में कटेगा, यानी कि कितना आ गया इसका, बीस गो जो था, बीस गो वस्तु जो था वो आपका खराब निकला। कितना में से, अस्सी गो में से बीस गो खराब निकल गया, तो अस्सी में से बीस को घटा देंगे, यानी कि साठ गो जो वस्तु था वो सही निकला और बीस गो था वो आपका खराब निकला, फिर ठीक है ना, बीस गो खराब और साठ गो सही वस्तु, तो टोटल हो गया ना अस्सी वस्तु, ठीक है। अब देखो वस्तुएं खराब थी तथा शेष वस्तु को, ये जो शेष वस्तु जो बचा साठ वो, इसको पचास परसेंट बेचा गया, ठीक है ना, पचास परसेंट लाभ पर बेचा गया। अगर हम साठ वस्तु को साठ रुपये में खरीदते हैं तो इसका पचास परसेंट लाभ कहने का मतलब कितना में ये बेचा होगा, ये नब्बे रुपये में बेचा होगा, ठीक है ना। इसका पचास परसेंट करेंगे तो कितना होगा, तीस होगा, और इसको हम साठ रुपया में खरीदे थे, ठीक है ना, पचास परसेंट लाभ पर यानी कि तीस परसेंट हमको लाभ मिला, तो कितना हो जाएगा, साठ प्लस तीस कितना हो जाएगा, ये नब्बे रुपया में ये जो है वो आपको बेचा होगा इस वस्तु को। तो कुल लाभ प्रतिशत आपसे पूछा गया है, ठीक है ना, आपसे क्या पूछा गया है, आपसे कुल लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत पूछा गया है। तो देखना कुल लाभ प्रतिशत पहले था अस्सी गो वस्तु था, ठीक है ना, तो अस्सी रुपया में खरीदा होगा, ठीक है, और अस्सी रुपया में खरीदा था, लेकिन ये जो है अभी साठ वस्तु कितना में बेचा, ये नब्बे रुपया में जो है वो बेच दिया, ठीक है ना। तो ये आपका एसपी हो जाएगा, यानी कि सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य, और अस्सी जो था वो सीपी हो जाएगा आपका, यानी कि क्रय मूल्य, ठीक है। तो इसमें लाभ कितना हो रहा है, अस्सी रुपया में खरीदा था, नब्बे रुपये में बेच दिया, ठीक है, तो लाभ टोटल कितना हो रहा है, दस का लाभ हो रहा है, तो लाभ गुने सौ होता है और बटा में क्रय मूल्य होता है, तो बटा में अस्सी को लिखेंगे, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो काट देंगे, दो पचे दस और दो चौके आठ, यानी कि कितना आ गया ये डेढ़ सौ बटा में चार, इसको काटेंगे तो कितना हो जाएगा, चार तिहाई, अच्छा डेढ़ सौ आया, दस पचे पचास ना, पचास आएगा ये, ठीक है ना, ये एक नहीं है, ये पचास केवल है, तो चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार पचे बीस, यानी कि साढ़े बारह प्रतिशत जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। देखो ऑप्शन नंबर ए में बारह पॉइंट फाइव परसेंट आपका दिया गया है, ठीक है, तो बारह पॉइंट फाइव परसेंट आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। I hope कि ये वाला क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलो अगर नहीं आया होगा तो थोड़ा सा पीछे करके देख लेना, बहुत ही आसान तरीके से हम बताएं, एक एक चीज़ को हम लिख करके बता रहे हैं आप सभी को, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखना, क्वेश्चन नंबर सेवन, एक किताब के विक्रय मूल्य तथा क्रय मूल्य जो है वो तीन रेशियो चार के अनुपात में है, और लाभ या हानि प्रतिशत जो होगा वो आपसे पूछा गया, ठीक है ना। एक किताब के विक्रय मूल्य तथा क्रय मूल्य का अनुपात दिया गया, यानी कि विक्रय मूल्य कितना है, एस पी यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है ना। विक्रय मूल्य कहने का मतलब सेलिंग प्राइस, यहाँ पे एस पी और इधर सी पी, ये दोनों का रेशियो है, ठीक है ना। ये दोनों का रेशियो कितना है, विक्रय मूल्य अगर है आपका तीन रुपया और क्रय मूल्य चार रुपया, यानी कि चार रुपया में खरीदता है और तीन रुपया में बेचता है, तो बताओ कि लाभ होगा कि हानि होगा। तो हम कहें कि हम कोई भी वस्तु को है, एक कलम को हम चार रुपया में खरीद के और किसी को हम दोस्त को दे दिए तीन रुपया में, तो हमको कितना का हानि हुआ, हानि हो रहा है ना। सबसे पहले ये पता करो कि हानि हो रहा है, कितना का हुआ, तो एक रुपया का जो है वो हमको हानि हो रहा है, ठीक है ना। एक रुपया का क्या हो रहा है, हमको हानि हो रहा है, हमको हानि परसेंट निकालना है, तो हानि परसेंट बराबर क्या होगा, लॉस परसेंट बराबर, लॉस परसेंट बराबर लॉस, तो लॉस एक रुपया का गुना में सौ, और बटा में क्या होता है क्रय मूल्य, तो क्रय मूल्य कितना है ये चार है, तो चार नीचे लिखेंगे इसको, चार से सौ कटो पच्चीस बार में, पच्चीस से कम कितना हो जाएगा पच्चीस, यानी कि पच्चीस परसेंट का जो होगा वो आपका लॉस होगा, पच्चीस परसेंट का हानि, यानी कि ऑप्शन नंबर दो जो होगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, पच्चीस परसेंट का यहाँ पे लॉस हो रहा है, ठीक है। चलो यह भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा आप सभी को। देखो इस क्वेश्चन को जो है ऐसे ऐसे क्वेश्चन बार बार आपको आएगा, ठीक है ना। जैसे प्रीवियस ईयर का हम अभी करवा रहे हैं आपका प्रीवियस ईयर का सारा क्वेश्चन, तो इस टाइप का क्वेश्चन जो है ना वो डेली आएगा। डेली करने से क्या होगा आपका जो है वो विल पावर बढ़ेगा और इस क्वेश्चन को जो है बनाते बनाते आपका हैबिट हो जाएगा, कैलकुलेशन फास्ट हो जाएगा और बहुत ही कम समय में आप लोग जो है वो इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलो अगला क्वेश्चन देखना, क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ में देखना कि एक राशि जो है वो साधारण ब्याज की दर से पंद्रह वर्ष में स्वयं का चौदह गुना हो जाता है, ठीक है ना। ये ऐसा ऐसा हम बहुत बताए थे। देखो पंद्रह वर्ष में कितना हो जाता है स्वयं का, स्वयं का जो है वो चौदह गुना, पंद्रह वर्ष में जो है वो स्वयं का चौदह गुना हो जाता है, ठीक है ना।
तो ये राशि जो है वो कितने साल में, ठीक है ना, कितने ईयर में, कितने ईयर में जो है वो ये कितना गुना हो जाएगा, नाइन्टी टू गुना, नाइन्टी टू गुना हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये देखो कि किसके करीब में है ये, तो चौदह सते अंठानवे, यानी कि अगर सात से हम गुना करते हैं तो नाइन्टी एट आता है, यानी कि नाइन्टी एट के करीब में है नाइन्टी टू गुना, ठीक है ना। तो नाइन्टी एट के करीब में है, तो हम इधर भी जब सात से गुना किए तो इधर भी हमको सात से गुना करना पड़ेगा ईयर में, तो पंद्रह सते पचहत्तर से यानी कि एक सौ पाँच ईयर, ठीक है ना, एक सौ पाँच ईयर में जो है वो इसका राशि जो है वो कितना हो जाएगा, नाइन्टी टू, यानी कि बानवे गुना इसका राशि हो जाएगा कितना साल में, एक सौ पाँच साल में। तो देख लो ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर चार जो होगा आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, एक सौ पाँच वर्ष, ठीक है, एक सौ पाँच वर्ष में जो है वो इसका राशि नाइन्टी टू गुना हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन देखना, ninth number question, question number नौ देखना। देखो बन, मज़ा आ रहा होगा तो एक वीडियो को लाइक कर देना यार, ठीक है ना, अपने दोस्तों के पास में इस वीडियो को जरूर शेयर करना ताकि सभी को जो है वो हेल्प मिल सके, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है वो सोल्व करना आपको, आप लोग के लिए बहुत ही ज़रूरी है। चलो देखना, दो वस्तु का क्रय मूल्य जो है वो चार से तीन के अनुपात में है, ठीक है ना। पहला रेसी, पहला वस्तु का जो क्रय मूल्य है, पहला वस्तु का सीपी कितना है, चार है, और फिर यहाँ पे दूसरा वस्तु का सीपी जो है वो कितना है, दूसरा वस्तु का सीपी तीन है। तो वस्तु का मूल्य अगर पचास प्रतिशत बढ़ा दिया जाए, पहली वस्तु का जो पहली वस्तु का मूल्य अगर पचास परसेंट बढ़ा दिया, बढ़ा पचास परसेंट जो है आपका इंक्रीज हो जाता है, तो इसका मूल्य, नया मूल्य कितना हो जाता है, ये इसका नया मूल्य छः रुपया हो जाएगा, क्योंकि चार का पचास परसेंट कितना होगा, दो, पचास का पचास परसेंट कहने का मतलब कि इसमें दो रुपया बढ़ जा रहा है, कितना में, चार रुपये में जब दो रुपया बढ़ जा रहा है तो कितना हो जाएगा, अब नया मूल्य इसका छः रुपया हो जाएगा। तथा दूसरी वस्तु का मूल्य दस प्रतिशत घटा दिया जाता है, ठीक है ना। अब इसमें क्या है कि दस प्रतिशत जो है वो दस परसेंट माइनस कर रहे हैं, तो किसका दस परसेंट, तो इसको देखो तीन माइनस किसका दस परसेंट, तीन का दस परसेंट, यानी कि दस बटे कितना हो जाएगा, दस बटे सौ होगा, तो एक जीरो से एक जीरो काटेंगे, यानी कि कितना हो जाएगा ये तीन माइनस तीन बटे दस, ठीक है ना। अब इसको सॉल्यूशन करेंगे तो नीचे दस आएगा, यहाँ पे कितना आएगा तीस माइनस में तीन, ठीक है ना, ये तीस है, ठीक है, इसको तीस मान, ठीक है, तीस माइनस में तीन, तो यहाँ पे कितना होगा ये सत्ताईस बटे में दस। अगर इसको हम और भी करें तो ये नीचे वाला पॉइंट हट जाएगा, दस हटेगा तो कितना आ जाएगा ये दो दशमलव सात, ठीक है ना। यानी कि इसका जब दस परसेंट लेस होगा तो इसका मान कितना आएगा, इसका मान जो होगा वो आपका कितना आएगा टू पॉइंट सेवन रुपया दस परसेंट लेस होने के बाद, ठीक है ना। इसको पचास परसेंट बढ़ा दिए तो छः रुपया मूल्य, और इसको दस परसेंट लेस किया तो दो दशमलव सात रुपया जो होगा इसका मूल्य हो गया। यदि दूसरी वस्तु का नया मूल्य चौवन रुपया है, ठीक है ना, दूसरी वस्तु कौन है इसका है, अगर दूसरी वस्तु का नया मूल्य चौवन रुपया है, हमको नया मूल्य हमको पता है कि दो दशमलव सात है और यहाँ पे क्वेश्चन में कितना दिया है चौवन रुपया है, तो हमको इसका सब सबसे पहले हम इसको सोल्व करते हैं। दो दशमलव सात का मूल्य कितना है चौवन, इसको पॉइंट को हटाएंगे तो कितना आ जाएगा नीचे दस, तो सत्ताईस बराबर कितना हो जाएगा चौवन, और ये गुना में इधर चल जाएगा दस, ठीक है ना, ये भाग में है बटा में है तो भाग में इधर लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा ये गुना में, और इधर एक का वैल्यू अगर हम लिखेंगे तो इधर कितना हो जाएगा, एक का वैल्यू निकालेंगे तो चौवन गुना में दस बटा में कितना हो जाएगा सत्ताईस, सत्ताईस दूनी कितना चौवन, यानी कि दस दूनी बीस, यानी कि हमको पता चल गया कि एक का वैल्यू कितना आ रहा है, एक का वैल्यू बीस आ रहा है। और हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि वस्तु का जो वास्तविक मूल्य था वो क्या था, ठीक है ना। वस्तु का, पहली वस्तु का जो वास्तविक मूल्य, तो पहली वस्तु का वास्तविक मूल्य क्या था, ये सब इंक्रीज फिर इंक्रीज करने से पहले कितना था, इसका चार था। और हमको एक का मालूम, एक का मान बीस है तो हमको चार का मालूम नहीं पता चल जाएगा, एक का वैल्यू बीस है तो चार का वैल्यू कितना होगा, तो बीस गुने चार, बीस चौके कितना, बीस चौके अस्सी रुपया, ठीक है ना। बीस चौके अस्सी रुपया जो होगा आपका बिल्कुल करेक्ट जो कि ऑप्शन नंबर दो में है, ठीक है ना। समझ में आ गया होगा ये भी। पहली वस्तु का जो होगा वो वास्तविक मूल्य कितना होगा, अस्सी रुपया इसका वास्तविक मूल्य हो जाएगा। चलो देखते हैं अगला question, question number nine, sorry question number ten होगा ना, क्वेश्चन नंबर नाइन तो हो गया, क्वेश्चन नंबर टेन में देखना। देखो सी जो है वह अकेला कार्य को बीस दिन में पूरा कर सकता है। देखो इस टाइप का क्वेश्चन जो है वो बहुत ही शानदार ट्रिक्स हम आपको बताएंगे। सी जो है वो अकेला काम को कितना दिन में कर रहा है, ये बीस दिन में कर रहा है, ठीक है ना, बीस दिन में कर रहा है और पूरा कर सकता है। डी अकेला उस कार्य को जो है वो कितना दिन में कर रहा है, डी उसी काम को अकेला कितना दिन में कर रहा है, तीस दिन में पूरा कर रहा है, ठीक है। आपसे क्या पूरा पूछा गया है, सी तथा डी जो है वो दोनों मिलकर कितने दिन में करेंगे, ठीक है। सी तथा डी दोनों मिलकर जो है वो कितने दिन में करेंगे, तो सबसे पहले हमको ये तो लिख लिए, इसके बाद हमको ये दोनों का क्या निकालना पड़ेगा, एलसीएम निकाल लेंगे। तो एलसीएम इसका कितना होगा, साठ होगा। और याद रखना कि जो हम एलसीएम निकालेंगे वो हमारा क्या हो जाएगा, टोटल वर्क, यानी कि टोटल इसका काम निकल गया कि साठ वो टोटल काम इसको मिला था। अब इसको हम सी का एक दिन का काम निकालेंगे, ठीक है ना। एक दिन में कितना काम करता है ये, तो बीस तिहाई साठ, हमको बीस में साठ से डिवाइड देंगे तो ये तीन काम करता है, कितने दिन में, तीन काम करता है ये एक दिन में, ठीक है। और उसी तरह से डी जो है वो एक दिन में कितना काम करेगा, तो तीस दूनी साठ, यानी कि दो काम करेगा ये, ठीक है ना, के दिन में, एक दिन में। तो ये दोनों जो है वो एक दिन में दोनों मिलकर कितना काम करेगा, C plus D, C plus D का एक दिन का काम निकालेंगे, दोनों मिलकर कितना काम करेगा, तो तीन और दो पाँच काम करेगा दोनों मिलकर, ठीक है। पाँच काम करेगा कितना दिन में, पाँच काम जो करता है वो एक दिन में दोनों मिलकर, ठीक है ना। तो दोनों मिलकर जो है वो पूरा काम को कितना दिन में करेगा, ठीक है। तो इस तरह के जब क्वेश्चन है पूरा काम को, यानी कि किसका किसका निकालना है, सी प्लस डी दोनों मिलकर पूरा काम कर रहा है, तो पूरा काम के लिए क्या निकालेंगे, टोटल वर्क और बटा में ये दोनों का जो है वो इफिशियंसी, किसका इफिशियंसी, ये दोनों का, क्यों ये दोनों का, क्योंकि आपसे पूछा गया क्वेश्चन में यही ना कि सी प्लस डी, तो जिसका पूछेगा उसका इफिशियंसी हम निकालेंगे। तो किसका पूछ रहा है, सी तथा डी दोनों का इफिशियंसी, इफिशियंसी कहने का मतलब कि एक दिन का काम, ठीक है ना। इफिशियंसी मतलब क्षमता, मैंने एक दिन में इसका काम करने का कितना क्षमता है दोनों का, पाँच काम, तो यहाँ पे पाँच लिख देंगे। टोटल वर्क कितना था, टोटल वर्क आपका यहाँ पे है साठ है, तो यहाँ पे साठ लिखेंगे। और ये एक दिन में पाँच काम करता है तो इसको साठ को काम करने में कितना काम, कितना दिन लगेगा, तो बारह दिन का जो है वो समय इसको लगेगा, ठीक है। देखो ऑप्शन नंबर जो दो होगा वो बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर होगा। बारह दिन में जो है ये दोनों मिलकर साठ काम को ख़त्म कर देंगे, ठीक है। समझ में आ गया हो ये। चलो ये भी क्वेश्चन ऑप्शन नंबर दो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। चलो देखते हैं ग्यारह number question, question number eleven, यदि एक व्यक्ति जो है वो तीस मीटर प्रति सेकंड की गति से कार चला रहा है, व्यक्ति को जो सोलह सौ बीस किलोमीटर की दूरी तय करनी है। देखो अब व्यक्ति का स्पीड कितना है, तीस मीटर पर सेकंड इसका जो है वो स्पीड है, ठीक है। और इसको कितना दूरी तय करना है, सोलह सौ बीस किलोमीटर का दूरी तय करना है, ठीक है। अब इसको हमको क्या करना पड़ेगा, देखो ऑप्शन में तो सब है घंटा में, ठीक है ना। ऑप्शन में देखिए यहाँ पे सब है घंटा में, तो यहाँ पे मीटर प्रति सेकंड में, तो इसको हमको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको कन्फ्यूजन होगा कि हम पाँच बटे अठारह सौ गुना करें या अठारह बटे पाँच से गुना करें, ठीक है ना। तो बिल्कुल ऐसा ये वाला कन्फ्यूजन वाला बात हम नहीं करेंगे। देखो क्या आपको करना है, मीटर प्रति सेकंड है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे मीटर प्रति सेकंड, यहाँ पे किलोमीटर प्रति घंटा, इस तरह से आप लोग इसको टेबल बना लीजिए, ठीक है। जब पाँच मीटर प्रति घंटा प्रति सेकंड का है तो इसका मतलब यह है कि अठारह किलोमीटर प्रति घंटा का स्पीड से चल रहा है, ठीक है। पाँच मीटर प्रति सेकंड बराबर कितना हो जाएगा, अठारह किलोमीटर। दस मीटर प्रति सेकंड का है तो ये हो जाएगा छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। अगर पंद्रह मीटर प्रति सेकंड का है तो ये हो जाएगा चौवन किलोमीटर प्रति घंटा। अगर ये बीस मीटर प्रति सेकंड का है तो अठारह चौके बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। अगर ये पच्चीस के मीटर प्रति सेकंड का है तो अठारह पच्चे नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। अगर ये तीस मीटर प्रति सेकंड का है तो अठारह पच्चे नब्बे अठारह छः के अठहत्तर से यानी कि एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल रहा है। हमको क्या है क्वेश्चन में तीस मीटर प्रति सेकंड है, तो इसका मतलब यह है कि हम इसका घंटा में निकालेंगे तो हमारा कितना निकलेगा, तीस मीटर प्रति सेकंड बराबर एक सौ आठ घंटा, ठीक है। इसका मतलब है कि इसका स्पीड कितना हो गया, एक सौ आठ घंटा। जाना कितना है, सोलह सौ बीस किलोमीटर जाना है, और स्पीड कितना हो गया किलोमीटर प्रति घंटा में एक सौ आठ। इसको काटेंगे ना तो कितना बार में कट जाएगा ये, पंद्रह घंटा, पंद्रह बार में कट जाएगा, तो पंद्रह घंटा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर जो होगा वो चार में आपका दिया गया, ठीक है। जिनका ऑप्शन नंबर चार आ रहा है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और देखो पाँच बटे अठारह और अठारह बटे पाँच का जो है वो झमेला छोड़ दो, क्या है कि इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है, लोगों को भूल जाते हैं कि किससे गुना करें किससे ना गुना करें, ठीक है। तो ये वाला जो है आप लोग टेबल याद रखना, मीटर प्रति सेकंड इधर पाँच का पहाड़ा पढ़ना, इधर अठारह का पहाड़ा पढ़ जाना, बस आपका जो है वो, वो सोल्व हो जाएगा, किलोमीटर प्रति घंटा मीटर प्रति सेकंड वाला क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह में। क्वेश्चन नंबर बारह ध्यान से देखना। क्वेश्चन नंबर बारह क्या है कि अनिल जो है वो पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे की गति से अपने दफ्तर जाता है, ठीक है ना। अनिल का मान लो कि ये घर है, ठीक है ना, अनिल का घर यहाँ पे है, ठीक है, अनिल का ये घर है, ठीक है, अनिल का ये वाला घर है। इसका जो ऑफिस जो है वो यहाँ पे इसका ऑफिस है, ठीक है ना, यहाँ पे इसका क्या है, ऑफिस है, ठीक है, ठीक है, ये हो गया ऑफिस। अब यहाँ से ये घर से चलता है तो कितना के स्पीड से जाता है, ये घर से चलता है तो 35 किलोमीटर के स्पीड से ये जाता है, ठीक है ना, घर से जाता है, ठीक है। और उधर से जब वापस आता है, ये वापस आता है तो कितने के स्पीड से वापस आता है, ये 30 किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड से आता है। तो यही बताना है कि इसके घर से लेके इसका ऑफिस तक का जो दूरी होगा वो कितना होगा, यानी कि कुल दूरी इसका जो होगा वो कितना होगा, ठीक है। तो इस टाइप का क्वेश्चन के लिए आपको क्या हम बताए थे, जब भी कुल दूरी आपसे पूछा जाए तो ए बी बटा में A plus B, A plus B क्यों करेंगे, क्योंकि ये अपोजिट डायरेक्शन में एक बार जा रहा है फिर एक बार आ रहा है, ठीक है ना। जब दोनों एक ही डायरेक्शन में रहता तो यहाँ पे क्या होता, ए माइनस बी होता, ठीक है। जब अपोजिट डायरेक्शन रहे तो ए प्लस बी करना है यहाँ पे टाइम, ठीक है, टाइम यहाँ पे लिख देना है। चलिए अब इसको सोल्व करते हैं। ए ए इंटू बी कितना हो जाएगा, पैंतीस गुना में बी का वैल्यू कितना है तीस, और फिर ए प्लस बी यानी कि ए और बी को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा पैंसठ, और यहाँ पे कितना है उनचालीस घंटा का समय लगता है, ठीक है। तो इसको काटेंगे तेरह तिया उनचालीस, और इसको काटेंगे तेरह पच्चीस पैंसठ, इसको फिर काट देंगे पाँच से पैंतीस कट जाएगा सात बार में, और ऊपर को गुणा कर दो तो कितना हो जाएगा सतिया इक्कीस और इक्कीस तिया तिरसठ, और एक यहाँ पे जीरो है तो यहाँ पे जीरो लिख दो। 630 किलोमीटर जो है वो इसका घर से ऑफिस की दूरी कितना है 630 किलोमीटर की इसकी दूरी है, ठीक है। देख लो ऑप्शन नंबर पहला जो होगा वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। ये वाला आपको ट्रिक याद रखना, जब इस टाइप का क्वेश्चन आ जाए तो ए बी बटे A plus B into T, जब ए सेम डायरेक्शन रहे तो यहाँ पे माइनस करना, और जब अपोजिट डायरेक्शन रहे तो यहाँ पे क्या कर देना है आपको प्लस कर देना है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर एक जो होगा आपका बिल्कुल ही सही जवाब हो जाएगा। चलो देखते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन में क्या है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, यदि यहाँ पे दिया गया कि यदि ए रेशियो बी कितना है चार रेशियो पाँच है तो ए बटे बी, सॉरी हाँ ए बटे बी रेशियो बी बटे ए का अनुपात ज्ञात करना है। देखो आपको लिखा गया है ए रेशियो बी कितना है चार रेशियो पाँच है, ठीक है ना। ए रेशियो बी कितना है चार रेशियो पाँच। आपको पता होगा कि रेशियो का मतलब क्या होगा, हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं ए बटे में बी बराबर में कितना चार बटा में पाँच, इस तरह से भी इसको लिख सकते हैं। तो इस तरह से क्यों लिखें, क्योंकि हमको पता है कि रेशियो का मतलब क्या होता है, रेशियो का मतलब बटा होता है, ठीक है ना। रेशियो का मतलब फ्रैक्शन, ठीक है ना। रेशियो का मतलब विहीन होता है। तो ए बटा बी, ठीक है ना, ए बटा बी यहाँ पे रेशियो है और यहाँ पे फिर क्या है बी बटे ए। तो रेशियो को जब खत्म करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये बटा में हो जाएगा ना। रेशियो को जब खत्म करेंगे तो बटा में होगा यानी कि भाग में होगा। तो जब इसको भाग में करेंगे तो कितना हो जाएगा ए बटे बी बी, और फिर यहाँ पे भाग कितना लिख सकते हैं बी बटे ए। और जब इसी चीज़ को हम गुना में कन्वर्ट करेंगे तो भाग में हो गया, जब इसको हम गुना में कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा ए बटा में बी, और जब इसको गुना में करेंगे तो ये ऊपर वाला नी, नीचे वाला ऊपर चला जाता है, तो नीचे वाला ऊपर ए और ऊपर वाला जो है वो नीचे चला जाता है, यानी कि बी नीचे आ जाएगा। अब इसका वैल्यू पुट करो, ए का वैल्यू कितना है, ए का वैल्यू है चार, ए का वैल्यू चार और बी का वैल्यू पाँच गुना में ए का वैल्यू चार बी का वैल्यू पाँच, जोड़ इसको गुना कर दो, चार चौके कितना, चार चौके सोलह हो जाएगा इसका, और इसका गुना करेंगे तो पाँच पच्चे पच्चीस, यानी कि सोलह रेशियो पच्चीस जो होगा वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। सोलह रेशियो पच्चीस आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो देख लो ऑप्शन नंबर जो है वो आपका सेकंड नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, सोलह रेशियो पच्चीस, ठीक है ना। I hope कि ये वाला क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। ऑप्शन नंबर दो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखो जब रेशियो का मतलब हमको पता है, रेशियो का मतलब फ्रैक्शन होता है, तो फ्रैक्शन से हम इसको क्या कर दिए, फ्रैक्शन का मतलब का मतलब बटा यानी कि भाग, भाग यहाँ पे कर दिए। जब इसको गुना में कन्वर्ट करेंगे तो ऊपर वाला नीचे और नीचे वाला ऊपर इसका चेंज हो जाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह देखना, ए बी सी का अनुपात दिया गया है। अच्छा ए वन बाई ए निकालना है, वन बाई बी निकालना है, फिर वन बाई आपको सी भी निकालना है, ठीक है। जब इस टाइप का आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो इसको क्या करना है, देख लो। सबसे पहले यहाँ पे लिखना है ए रेशियो बी रेशियो सी कितना दिया गया है? चार रेशियो पाँच रेशियो कितना? छः। तो इसका सबसे पहले आपको एलसीएम निकालो कि इसका चार पाँच छः का एलसीएम कितना होगा, तो आपको एलसीएम निकालने के लिए बताया था, इसका एलसीएम जो होगा वो आपका साठ होगा, ठीक है ना। इसका एलसीएम कितना होगा? चार पाँच छः का साठ। अब देखो वन बाई ए का, वन बाई ए का निकालना है तो वन बाई ए का कहने का मतलब कितना, एक बटे चार। इसका एलसीएम आया ना तो इसको एलसीएम को गुना कर दो, ठीक है ना। इसके एलसीएम को गुना कर दो तो कितना बार में कटेगा ये, ये कट जाएगा आपका पंद्रह बार में ये कट जाएगा। तो यहाँ पे पंद्रह, वन बाई ए का मान कितना आ गया, वन बाई ए का मान आ गया पंद्रह। अगला देखो वन बाई बी का पूछा है तो वन बाई बी बराबर कितना होगा, वन बाई बी बराबर वन बटे पाँच गुना में यहाँ पे सिक्सटी कर दो, इसको काटेंगे तो कितना बार में कटेगा, बारह बार में। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका वन बाई बी का मान बारह आ गया। और वन बाई सी के बराबर कितना है, वन बटे सिक्स और गुना में यहाँ पे सिक्सटी कर दो, इसको भी काटो तो कितना हो जाएगा ये दस, यानी कि इसका कितना आ गया दस, यानी कि वन बाई ए का पंद्रह, वन बाई बी का मान कितना है बारह, वन बाई सी का मान कितना है दस, यानी कि पंद्रह रेशियो बारह रेशियो दस जो होगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा पंद्रह रेशियो बारह रेशियो दस। देखो ऑप्शन नंबर मिलाना, ऑप्शन नंबर तीसरा जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा पंद्रह रेशियो बारह रेशियो दस, ऑप्शन नंबर कितना, ऑप्शन नंबर थर्ड जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस टाइप का क्वेश्चन आपसे आया बटा में तो इसको क्या करना है, सीधा आपको एलसीएम निकालना है, ठीक है ना। एलसीएम निकालने के बाद सबको क्या कर देना है, मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखना। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में है विवेक जो है वो विवेक देव तथा लल, क्या है ललित, ठीक है ना। विवेक देव तथा ललित जो है वो अकेले कार्य को क्रमशः दस दिन, पंद्रह दिन तथा बीस दिन में पूरा करता है, ठीक है। अकेले ये सब काम को कितना दिन में, दस, पंद्रह, बीस दिन में कर सकते हैं। तो क्या ललित, अच्छा विवेक तथा देव मिलकर जो है वो उस काम को कितना दिन में करेंगे, विवेक तथा देव जो है वो मिलकर उस काम को कितना दिन में करेंगे। तो देखो सबसे पहले बारी बारी से इसको निकालते हैं। विवेक को लिखते हैं भी से, ठीक है ना, विवेक को भी से लिखेंगे, देव, देव को डी से लिखेंगे और ललित को एल से लिखेंगे, ठीक है। समझ में आ जाएगा आप सभी को। चलो बी, भी से यानी कि विवेक का जो है वो ए, कितना काम करता है, ये दस दिन में किसी काम को करता है, ठीक है ना, दस दिन में। और फिर उसी काम को जो है वो देव जो है वो उस काम को कितना दिन में करता है, पंद्रह दिन में करता है, पंद्रह दिन यहाँ पे लिख दिए। फिर इसके बाद में है बीस दिन, बीस दिन में कौन करता है आपका, ए ललित, ठीक है ना। तो एल, एल फॉर ललित, ललित जो है वो बीस दिन में करता है। ये तीनों का क्या निकालेंगे, तीनों का एलसीएम है, और ये एलसीएम किसके बराबर होगा, टोटल वर्क, यानी कि टोटल जो होगा उसका काम उसके बराबर होगा। तो इसका एलसीएम कितना हो जाएगा आपका सिक्सटी, इसका एलसीएम कितना होगा टोटल सिक्सटी, और ये किसके बराबर हो गया, ये टोटल वर्क के बराबर हो गया, ठीक है ना। एलसीएम निकलेगा वो टोटल वर्क के बराबर होगा। अब इसका एक एक दिन का काम निकालते हैं, एक दिन में ये कितना काम करेगा, तो दस छक्के साठ, ये छः काम करेगा एक दिन में, ठीक है ना, छः गो वर्क करेगा। पंद्रह चौके साठ, ये चार गो वर्क करेगा, ठीक है ना। देव जो है वो चार गो वर्क करेगा। ललित एक दिन में कितना वर्क करेगा, तो बीस तीन साठ, यानी कि तीन गो वर्क करेगा, ठीक है ना। अब कौन कौन जो है वो साथ मिलकर वर्क कर रहे हैं, किसके बारे में बोला जा रहा है, तो विवेक और विवेक और देव के विवेक जो है वो और देव, ठीक है ना, ये दोनों जो है वो मिल के काम कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे लिखेंगे विवेक और देव का, विवेक प्लस देव जो है वो मिल के काम कर रहे हैं। टोटल काम को कितना दिन में करेंगे, तो टोटल वर्क बटा में टोटल वर्क बटा में कितना, किसका इफिशियंसी, जिसके बारे में हमसे क्वेश्चन में पूछा गया उसका इफिशियंसी नीचे लिखेंगे। तो क्यों, कौन कौन मिलकर काम कर रहा है, तो विवेक और देव मिलकर काम कर रहे हैं, तो इसका इफिशियंसी देख लो, एक दिन का क्षमता कितना काम करने का, छः चार दस, ये दोनों का, दोनों मिलकर जो है वो दस काम करते हैं एक दिन में। तो टोटल वर्क साठ वो है और ये एक दिन में दस को काम दोनों मिलकर करते हैं, तो ये साठ को काम करने में कितना दिन का टाइम समय लेंगे, तो दस छके साठ। अच्छा आधा कितने दिन में, ठीक है ना, अच्छा सॉरी यहाँ पे जो आधा आपको बोला गया ठीक है ना, ये काम जो है वो आधा मिलके कर, आधा जो काम है वो कितने दिन में करेंगे, आपसे क्या पूछा गया है, आधा काम, ये टोटल काम का आपको नहीं निकालना है, ठीक है ना। क्यों नहीं निकालना है, क्योंकि क्वेश्चन में आपसे क्या बोला गया है, आधा काम का, ठीक है। तो जब टोटल हमारा टोटल वर्क कितना है, जब टोटल वर्क हमारा, एक मिनट, जब टोटल वर्क जो है वो हमारा साठ है तो आधा वर्क कितना होगा, आधा वर्क जो होगा वो टोटल वर्क बटे में दो कर देंगे तो तीस में साठ को जब दो से डिवाइड करेंगे तो कितना होगा, तीस, ठीक है ना। तीस क्यों आया समझ में आ गया ना, क्योंकि आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि आधा काम जो है वो कार्य का आधा कितने दिन में पूरा करेंगे, तो कार्य कितना है, साठ गो है, इसका आधा कितना होगा, तीस होगा इसका आधा, तो ये आधा काम जो है वो कितना दिन में करेंगे ये दोनों, तो तीस बटे दस यानी कि तीन दिन इसका समय जो है वो टोटल काम यानी आधा काम करने में लग जाएगा, तीस काम करने में तीन दिन का समय लगा। अगर टोटल वर्क पूछता तो इसका समय कितना होता, छः दिन होता, ठीक है ना। यहाँ पे देख लो ऑप्शन में भी छः दिन दिया गया है, अगर ये ध्यान नहीं देता तो ऑप्शन नंबर तीन जो होगा वो आपका टिक लग जाता, ठीक है ना। तो इसलिए आपको ध्यान देना है छः दिन नहीं होगा। जब आपसे टोटल वर्क पूछता कि टोटल काम जो है वो कितने दिन में करेंगे तो छः दिन होता, लेकिन आपसे पूछा गया क्वेश्चन में कि आधा काम, तो टोटल साठ को काम है तो आधा काम तीस को होगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, तीस दिन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलो देखते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सोलह, ए तथा सी मिलकर किसी कार्य को 120 दिन में पूरा करते हैं, सी तथा ई मिलकर समान कार्य को जो है वो 80 दिन में पूरा कर सकते हैं, ए तथा ई मिलकर समान कार्य को 160 दिन में पूरा कर सकते हैं, तो ए सी तथा ई मिलकर जो है समान कार्य को कितने दिन में पूरा कर सकते हैं। देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, देखना है यहाँ पे ए, ए प्लस सी जो है यानी कि ए तथा सी जो है वो एक साथ कितना काम कर रहे हैं, ए प्लस सी यहाँ पे लिखते हैं, ए प्लस में सी जो है वो किसी काम को कितना दिन में कर रहे हैं, ये 120 दिन में, ठीक है ना, 120 दिन में। इसके बाद कौन कर रहा है, सी प्लस ई, ठीक है, सी प्लस ई जो है वो कितने काम कर रहे हैं, 80 दिन में कर रहा है, ठीक है। इसके बाद में फिर ए और ई है ना, हाँ ए प्लस में ए प्लस में ई जो है वो कितने काम कर रहे हैं, 160 दिन में जो है वो किसी काम को कर रहे हैं। चलो इसका हम सबसे पहले क्या निकालेंगे, इसको हम एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम जो होगा हमारा टोटल वर्क के बराबर होगा, इसका एलसीएम कितना आ जाएगा, इसका एलसीएम जो होगा वो 960 आएगा, ठीक है ना। अब इसका एक एक दिन का काम निकालेंगे तो ए प्लस सी जो है वो एक दिन में कितना काम करेगा, आठ काम करेगा, ठीक है ना, आठ गो वर्क करेगा। ये सी प्लस ई जो है वो एक दिन में कितना काम करेगा, सी प्लस ई, तो अस्सी में इतना से भाग देंगे तो ये बारह गो वर्क करेगा, ठीक है ना। ये डब्लू है बारह वर्क, और ये, ये करेगा ए प्लस सी आठ वर्क, और ये करेगा बारह वर्क, और ए प्लस ई जो है वो कितना काम करेगा एक दिन में, तो सोलह पचासी सोलह छः छियानवे यानी कि छः गो वर्क ये करेगा, ठीक है। अब पूछा गया कि ए सी और ई जो है वो तीनों मिल के काम को कितना दिन में करेंगे, तो देखना ये तीनों को मिला देते हैं, ठीक है ना, ए प्लस में सी ठीक है, प्लस फिर सी और ई को लिखेंगे तो प्लस में सी प्लस ई, और इसके बाद फिर ए और ई है तो ए प्लस में ई, ये तीनों मिल के जो काम है कितने दिन में कर रहा है, तो बारह आठ बीस और छः छब्बीस दिन में, ठीक है ना। ये तीनों का वर्क जो है वो छब्बीस वर्क जो है छब्बीस काम कर रहे हैं, कितना दिन में, ये एक दिन का निकल रहा है। बताना कि यहाँ पे ए है एक ए और यहाँ पे एक ए, तो कितना हो जाएगा ये दो गो ए हो जाएगा टोटल। यहाँ पे देखो दो गो सी है तो प्लस में कितना होगा दो गो सी, और फिर यहाँ पे एक ई और यहाँ पे एक ई, तो कितना हो जाएगा टोटल दो ई बराबर में कितना, बराबर में छब्बीस वर्क, ठीक है। इतना समझ में आ गया। दो दो क्यों लिखे हैं, क्योंकि जो है वो दो गो ए है, दो गो सी है और दो गो ई भी है आपका, ठीक है ना। अब देखो दो को हम जब कॉमन लेते हैं, ये इसमें भी दो है, ठीक है ना, इसमें भी दो है और इसमें भी दो है, तो दो को हम बाहर निकालेंगे तो बच क्या जाएगा हमारा, ए प्लस में सी और प्लस में ई बच जाएगा, बराबर कितना छब्बीस वर्क, ठीक है। और A plus C, A plus C plus E बराबर कितना होगा, ये इधर गुना में है, इधर जाएगा तो कितना हो जाएगा, ये भाग में हो जाएगा, तो इसको काटेंगे तो कितना, यानी कि A plus C plus E का जो है वो तेरह काम करते हैं, ठीक है ना। A plus A plus C plus E जो है वो एक दिन में कितना काम करता है, ये एक दिन में जो है वो तेरह काम करता है, तो एक दिन में तेरह काम, तो इसको नौ सौ साठ काम करने में कितना लगेगा ए प्लस सी को, तो क्या बोला, क्या बताए थे, ए प्लस सी ये तीनों मिल के काम कर रहा है, ठीक है ना, ए प्लस में सी और प्लस में ई का, तो टोटल वर्क, टोटल वर्क बटा में इफिशियंसी, किसका इफिशियंसी है, तीनों का इफिशियंसी, तो तीनों का इफिशियंसी एक दिन में कितना काम करने का है, तेरह काम करने का है, तो तेरह नीचे आ जाएगा, ठीक है। टोटल वर्क कितना है नौ सौ साठ, नौ सौ साठ और बटा में कितना हो जाएगा तेरह, यानी कि नौ सौ साठ बटे तेरह दिन जो है वो इसको समय लगेगा टोटल काम को ख़त्म करने में। तो ये ऑप्शन नंबर चार आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, नौ सौ साठ बटे तेरह, ठीक है। समझ गए होंगे ये भी क्वेश्चन आप लोग। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह देखना, रुपये बयालीस सौ की एक राशि जो है वो साधारण ब्याज तीन वर्ष में इतना रुपया हो जाती है, तो ब्याज की वार्षिक दर क्या होगा, ठीक है ना। ब्याज की वार्षिक दर आपसे पूछ रहा है, तो इसके लिए हम एक फार्मूला बताए थे आपको, S I into A sorry S I बराबर, एस आई बराबर क्या, R into R into T, ठीक है ना। ये, ये जो एस आई आपका निकलेगा ये किस में निकलेगा, ये परसेंट में निकलेगा, ठीक है ना, एस आई परसेंट में निकलेगा ब्याज में। तो हमको ऐसे एस आई निकालते हैं, तो ऐसे एस आई निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार बेरासी में से, पाँच हज़ार बेरासी में से ये बयालीस सौ घटा देंगे तो हमको एस आई निकल जाएगा, एस आई निकल जाएगा ना, तो इसका कितना हो जाएगा ये आठ, आठ सौ बेरासी, ठीक है ना। आठ सौ बेरासी हमारा क्या निकल के आ गया, ये एस आई निकल कर आया, ठीक है ना। ये हमारा मिश्रधन था अमाउंट, और ये हमारा क्या था, प्रिंसिपल था। तो हम अमाउंट में से प्रिंसिपल को जब घटा देते हैं तो हमको क्या निकल कर आता है, एस आई निकल कर आता है। अब ये आठ सौ बेरासी जो है वो कितना परसेंट है, किसका, बयालीस सौ का आठ सौ बेरासी कितना परसेंट है, तो इसको निकालने के लिए आठ सौ बेरासी गुना में सौ और बटा में कितना करेंगे ये बयालीस सौ, ठीक है। यहाँ से निकल जाएगा दो जीरो से दो जीरो, ये कट जाएगा कितने बारे में, बयालीस दूनी चौरासी है, यानी कि इक्कीस, यानी कि ये इक्कीस परसेंट के बराबर, इक्कीस परसेंट के बराबर जो है वो आठ सौ बेरासी, ठीक है ना। इक्कीस परसेंट बराबर कितना, आठ सौ बेरासी। अब ये वाला फार्मूला का हम यूज करेंगे, एस आई बराबर एस आई बराबर कितना है, आर इंटू टी, ठीक है ना। एस आई कितना आ गया आपका इक्कीस परसेंट, और ये रुपया में पूछे तो आठ सौ बेरासी, ठीक है ना, रुपया में आठ सौ बेरासी और परसेंट में इक्कीस परसेंट, तो एस आई हमारा आ गया इक्कीस परसेंट, ठीक है ना, इक्कीस परसेंट। रेट कितना है, रेट नहीं है, रेट हमको पता करना है, और गुना में टाइम हमको दिया गया है, टाइम जो है वो तीन वर्ष है, ठीक है ना। तो हम यहाँ पे कितना लिखें, यहाँ पे हम कितना लिखें कि जो है वो इक्कीस के बराबर में हो जाए, ठीक है ना। यहाँ पे हम कितना लिखें कि ये इक्कीस के बराबर में हो जाए, तो यहाँ पे हम लिखेंगे सात, तब ना होगा सात या इक्कीस, इधर इक्कीस भी है, ठीक है। तो हमारा रेट कितना आ गया निकल के, रेट जो होगा हमारा वो सेवन परसेंट रेट होगा, ठीक है। यहाँ से निकल कर आ गया आपका ऑप्शन नंबर जो होगा वो सेकंड आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सेकंड सात परसेंट का जो रेट होगा वो आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन, इस टाइप का क्वेश्चन हम कल के वाला प्रीवियस ईयर में भी करवाए थे, ठीक है। चलो अठारह नंबर क्वेश्चन देख लेना। दो संख्या जो है वो सोलह तथा बीस के महत्तम समापवर्तक तथा लघुत्तम समापवर्तक का अनुपात निकालना है। तो सोलह और बीस का एक बार आप एच सी एफ निकालिए और एक बार एल सी एम निकालिए। तो सोलह और बीस का, ठीक है ना, ये सोलह है, ठीक है ना, सोलह तथा बीस का जो है वो एच सी एफ, सोलह और बीस का एच सी एफ कितना होगा, चार होगा, और इसका एल सी एम कितना होगा, सोलह बीस का एल सी एम तो सोलह पचासी और बीस चौके अस्सी, अस्सी होगा इसका, ठीक है ना। अब इसका ए अनुपात पूछा था तो अनुपात कितना हो जाएगा, चार रेशियो अस्सी, इसको काटेंगे तो बीस बार में कटेगा, इधर एक बच जाएगा तो एक रेशियो कितना होगा, एक रेशियो बीस, यानी कि ऑप्शन नंबर तीसरा जो होगा वो आपका सही आंसर है, एक रेशियो बीस, ठीक है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन था ये वाला, इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो आपको छोड़ना नहीं है, ठीक है ना, बहुत ही ईजी क्वेश्चन। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन में एक त्रिभुज की भुजा का अनुपात है चार तीन दो, यदि त्रिभुज का परिमाप तिरसठ सेंटीमीटर है तो देखो भुजा का अनुपात कितना है, ये त्रिभुज है, ठीक है ना। देखो ये आपका क्या है, ये जो है वो आपका त्रिभुज है, ये त्रिभुज है, यहाँ पे क्या है, चार है, ये तीन है, ये दो है, ठीक है ना। ये चार एक्स इसको मानते हैं, तीन एक्स, और इसको यहाँ पे दो एक्स मानते हैं। इसका जो परिमाप दिया गया है वो परिमाप कितना है, तिरसठ सेंटीमीटर आपका दिया गया है, ठीक है। तो इसको जब परिमाप लिखेंगे तो चार तीन सात और दो नौ एक्स बराबर हो जाएगा, नौ एक्स बराबर कितना, तिरसठ, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा, नौ सते नौ सते काट जाएंगे तो नौ सते तिरसठ, यानी कि एक्स का मान हमारा सात आ गया। आपसे पूछा है सबसे बड़ी, तो सबसे बड़ा कौन है, दो तीन चार में सबसे बड़ा चार एक्स है, तो चार एक्स बराबर कितना होगा, तो चार और एक्स का मान यहाँ पे रख दो, एक्स का मान कितना सात, सत्य का कितना हो जाएगा अट्ठाईस सेंटीमीटर इसका सबसे बड़ी भुजा होगा। ऑप्शन नंबर एक जो होगा वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए ये भी क्वेश्चन सॉल्व हो गया। चलिए लास्ट क्वेश्चन उन्नीस बीस नंबर क्वेश्चन, एक वस्तु का अंकित मूल्य उसके मूल्य से साठ प्रतिशत अधिक है, यदि वस्तु बीस प्रतिशत के लाभ पर बेचा गया है तो छूट प्रतिशत क्या होगा, ठीक है ना। देखो यहाँ पे एक जगह हम लिखते हैं अंकित मूल्य यानी कि मार्क प्राइस, ठीक है ना। मार्क प्राइस मतलब क्या होता है, अंकित मूल्य मार्क प्राइस, ठीक है। उसके क्रय मूल्य का साठ प्रतिशत अधिक है, क्रय मूल्य हो गया, ठीक है। बीस प्रतिशत लाभ पर बेचा गया यानी कि लाभ पर बेचा गया यानी कि यहाँ पे एस पी हो गया, ठीक है। मार्क प्राइस यानी कि अंकित मूल्य, ये क्रय मूल्य और ये विक्रय मूल्य। मार्क प्राइस एक वस्तु का जो अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से साठ प्रतिशत अधिक है, ठीक है ना। क्रय मूल्य से कितना अधिक है, साठ परसेंट अधिक है। अगर क्रय मूल्य सौ है तो इससे साठ परसेंट साठ परसेंट अधिक है किसका, मार्क प्राइस, यानी कि मार्क प्राइस जो है होता है वो प्रिंट वाला, ठीक है ना। अंकित मूल्य कितना है, एक सौ साठ है, लेकिन खरीदता है उसको कितना में, एक सौ, एक सौ रुपया में, ठीक है ना। मार्क प्राइस उसका एक सौ साठ है लेकिन खरीदा सौ रुपया में, और फिर खरीद के उसको एक किसी और को बेच दिया कितना, बीस परसेंट लाभ पर, तो इसका बीस परसेंट कितना होगा, बीस परसेंट लाभ पर बेचा यानी कि एक सौ बीस में बेच दिया गया। तो ये बताना है कि इसका छूट प्रतिशत क्या होगा, ठीक है ना। इसका जो छूट प्रतिशत जो होगा वो आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो एक सौ, इसका छूट प्रतिशत कैसे निकलेगा, देखना मार्क प्राइस था एक सौ साठ और उसको बेचा है कितना में, एक सौ बीस रुपया में बेच दिया। तो डिस्काउंट परसेंट निकालने के लिए, छूट परसेंट यानी कि डिस्काउंट परसेंट निकालने के लिए कितना का छूट दे रहा है, ये चालीस का छूट दे रहा है, कितना पे, एक सौ साठ पे छूट दे रहा है, गुना में कितना यहाँ पे एक सौ परसेंट के लिए, ठीक है। तो ये चालीस से चार बार में कटेगा और चार से ये सौ कितना बार में कट जाएगा, पच्चीस बार में। तो आपका आंसर कितना आ गया, डिस्काउंट परसेंट यानी कि पच्चीस परसेंट का वो डिस्काउंट दिया, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर एक जो होगा वो बिल्कुल आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक, ठीक है। तो चलो ये था आपका लास्ट क्वेश्चन, ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन हम आप लोगों को सोल्व करा रहे हैं। ऐसा ऐसा क्वेश्चन जो है डेली आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा, ठीक है ना। तो ये बताना कि कैसा लगा आप सभी को, ठीक है ना। आप बीस में से जो है वो आप कितना बना सके, आप खुद से कितना बना सके हो और आप कितना जो है वो आप सीख रहे हो, सीखो, ठीक है ना, कितना आप सीख पाए हैं और कितना आप बना पाए हैं। ओके, अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है ना। वीडियो को लाइक करके और अपने दोस्तों के पास में ज़रूर शेयर कर देना। और जो पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो होता है, बेल आइकन को प्रेस क्या कर देना है, प्रेस कर लेना है, क्योंकि आने वाले हर और नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए, ठीक है। तो चलिए कल भी आएगा इसी तरह से प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन डेली हम लेकर आएंगे, ठीक है। अभी math का आ रहा है, हिंदी का भी, सब चीज़ का हम लेकर आएंगे, ठीक है ना। इसलिए आप लोग चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं किसी भी नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, जय हिंद।